तो हेलो क्या हाल चाल तो आज हम हाली में लॉंच हुए Samsung Galaxy S24 Ultra का full comparison S22 Ultra और S23 Ultra के साथ करने वाला है उसमें क्या-क्या नया डाला गया है और क्या-क्या अंतर है वो full review के लिए वीडियो को पूरा देखना और कहीं भी skip मत करना तो ऐसी ही टेक्निकल वीडियो देखना पसंद है और नये mobile का unboxing और review पसंद है उसे लेना चाहिए कि नए वो सब देखने के लिए हमारे इस चैनल को subscribe कर देना और वीडियो पसंद आए तो एक like कर देना तो सलो चरू करते हैं आज का ए वीडियो तो वीडियो के स्टार्टिंग में हम सबसे पहले display का comparison करेंगे जिसमें सब के अंदर display type diamondic AMOLED 2X display डाली गई है और उसकी brightness की बात करें तो S22, S23 के अंदर 1715 nits की brightness डाली गई है तो S24 के अंदर 2600 nits की brightness डाली गई है जिसमें refresh rate की बात करें तो 3 फोनों की अंदर display का refresh rate 120 Hz की refresh rate के साथ फोन आते है और उसकी size की बात करें तो display की size भी 6.8 inch तीनों फोनों की अंदर डिस्पले के साथ आते है regulation की बात करें तो सब के अंदर ही regulation भी similar आता है बस थोड़ा सा फर्क देखने में सामने आता है जिसमें PPI देखें तो सब के अंदर PPI भी similar है जिसमें S22 के अंदर 515 PPI तो S23 के अंदर 500 PPI तो S24 के अंदर 505 PPI के साथ phone आता था अब जाके protection की बात करें तो S22 के अंदर Gorilla Glass Victus Plus का protection आता था तो S23 के अंदर Gorilla Glass Victus 2 का protection था और S24 के अंदर सबसे मदबूद Gorilla Glass Armor का protection दिया गया है इंगरेट protection की बात करें तो तीनों फोनों के अंदर IP68 के rating के साथ आते हैं जिसमें 3 मीटर अधे घंटे तक पानी में भी phone रह सकता है जिसके साथ performance की बात करें तो सबसे पहले सबके phone के अंदर operating system Android 14 One UI 6.1 के साथ आते थे चिपचेट की बात करें तो S22 में 8 Gen 1, S23 में 8 Gen 2, S24 में 8 Gen 3 का processor आता है सबके performance की बात करें तो S22 3 GHz, S23 3.36 GHz, S24 3.39 GHz के performance के साथ आता है graphic unit की बात करें तो subphone के अंदर graphic Android GPU आता है जिसमें S22 713, S23 के अंदर 714, S24 के अंदर 715 का graphic आता है और RAM की बात करें तो 3 फोनों के अंदर 8 GB और 12 GB के variant के साथ आते हैं और expandable storage की बात करें तो तीनों में से एक में भी expandable storage का option नहीं है कैमेरे की बात करें तो S22 के अंदर ultra wide 12 MP, wide one 108 MP, periscope 12 MP और टेलिस फोटो भी 12 MP के साथ आता है S23 की बात करें तो ultra wide 12 MP, wide 200 MP, periscope 10 MP और टेलिस फोटो भी 10 MP के साथ दिये गये है S24 की बात करें तो ultra wide 12 MP, wide 200 MP, periscope 50 MP और टेलिस फोटो 10 MP के साथ दिये गया है वीडियो रेकोड की बात करें तो तीनों फोनों के अंदर 8K24FPS और 8K30FPS पे रेकोड हो सकता है जूमिंग की बात करें तो 3X, 10X और डिजिटल 100X तीनों फोनों के अंदर जूम होता है सेल्फी की बात करें तो S22 में 40 MP, S23 में 12 MP, S24 में 12 MP और तीनों में रेकोड की बात करें तो 4K30FPS और 60FPS पे रेकोड हो सकता है अब बात करते हैं बैटरी की तो तीनों फोनों के अंदर 5000 MS की बैटरी आती है और तीनों फोन 45W को सपोर्ट करते है और वाइरलेस सारजर की बात करें तो तीनों फोने के अंदर 15W wireless सारजर और depos headquarters की बात करें तो 4.5W wireless charger के साथ आते हैं कनेक्टिविटी की बात करें तो तीनवी फ़ोन 5G बैन को सपोर्ट करते है और फिंगर प्रिंट की बात करें तो अंडर डिस्प्ले उनिक सेंसर के फिंगर प्रिंट के साथ तीनवी फ़ोन आते है Bluetooth की बात करें तो S22 Ultra के अंदर Bluetooth 5.2 और S23 और S24 के अंदर Bluetooth 5.3 latest version आता है Port support की बात करें तो Type-C 3.2 Port support होता है Price की बात करें तो आपको निशे mention की गई है की बात करें तो